नूह पुलिस ने तावड़ू फार्म हाउस में बच्चों पर हमले और फर्जी पेपर लीक मामले में मुख्य सरगना सहित नौ आरोपियों को अब तक गिरफ्तार कर लिया गया है। पूछताछ के लिए उनको चार दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है। बता दें कि मेवात के तावड़ू हसनपुर गांव में स्थित एक निजी फार्म हाउस में फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन की कोचिंग ले रहे बच्चों पर हमला कर लूटपाट व फर्जी पेपर लीक से जुड़े दो अलग अलग दर्ज मामले में नूह पुलिस ने एक महिला सहित नौ आरोपियों को गिरफ्तार किया है। दो मुख्य व षड्यंत्रकारी सरगनाहों को भी दबोच लिया गया है। गिरफ्तार आरोपियों को कोर्ट में पेश कर चार दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया है। रिमांड अवधि के दौरान पूछताछ में और भी कई खुलासे होने की संभावना है। बता दें कि नूह पुलिस प्रवक्ता से मिली जानकारी के मुताबिक हसनपुर निवासी फार्म हाउस मालिक सरवर के बयान पर एक केस दर्ज हुआ, जिसमें बताया गया है कि करीब आठ दस दिन पहले एक व्यक्ति ने उन्हें फोन पर बताया था कि बच्चे के सेमिनार के लिए फार्म हाउस की जरूरत है, जिसके लिए उन्होंने हाँ कर दी थी। जिन्होंने फार्म हाउस देख बीस हजार रुपये एडवांस देकर सत्रह अठारह जनवरी के लिए फार्म हाउस को बुक कर दिया था। गत सत्रह जनवरी के दोपहर करीब बारह बजे छह युवतियां व सत्ताईस अट्ठाईस युवक फार्म हाउस पर पहुंचे थे। बीते वीरवार की सुबह करीब छह बजे जब वह फार्म हाउस पर पहुंचे तो सात आठ बदमाश डकैती की नीयत से फार्म हाउस की दीवार फांद कर अंदर प्रवेश कर गए थे। सभी बदमाश लाठी डंडों से लैस थे, जबकि एक के पास पिस्टल थी। गन पॉइंट पर जेब से साठ हजार रुपए छीन लिए। साथ ही बदमाशों ने फार्म स्टाफ व सेमिनार में बच्चे पहुंचे, उनसे भी लूटपाट की गई। इस दौरान कुछ भयभीत बच्चे भाग गए। शोर शराबा होने पर पुलिस की डायल एक सौ बारह को सूचना दी गई और मौके पर पुलिस की देख में दो बदमाश डकैती की रकम को लेकर भाग गए, जबकि छह बदमाशों को मौके पर ही दबोच लिया गया, जिनके नाम धर्मेंद्र, सुरेश, विष्णु, अंकित, अजय व रवि बतलाया गया। वहीं दूसरे मामले में पुलिस को सूचना मिली थी कि विदेश से एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाले बच्चों से एफएमजे की परीक्षा के संबंध में फर्जी पेपर लीक करने एवज में धोखाधड़ी कर लाखों रुपए ठगने की योजना है। फार्म हाउस में बड़ी संख्या में एक दर्जन से अधिक बच्चे पहुंचेंगे। इस इस अपराध को आशा नाम की महिला व राकेश भंडारी नाम के व्यक्ति ने अंजाम दिया था। बता दें कि मिलकर अंजाम देने की फिराक में थे और मामले में दो नामजद आरोपी आशा व राकेश भंडारी सहित अन्य के खिलाफ केस दर्ज करते हुए नूह पुलिस की टीमों ने अलग अलग ठिकानों पर दबिश देते हुए आरोपियों को दबोच लिया गया। आप देख रहे हैं नूह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और रोजाना देखते रहिएगा जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरें।